हाँ तो भाई मेरे मैं सुरतो बिस्वास और आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले काफी इंट्रस्टिंग टॉपिक के बारे में या फिर आप बोल सकते हैं काफी कन्फिूजिंग टॉपिक के बारे में बाई कोई भी इंसान ही रिटेट हो जाएगा लेकिन मैं आप आपको अच्छे से मतलब अपको मद्द करूंगा समझाऊंगा सिखाऊंगा कि कैसे आप इस चीज से बाहर निकल सकते हैं जो टॉपिक है ना बढ़ने में गाफे सिंपल लगते हैं मैं को पढ़कर बताता हूं कि हाव टू अपडेट स्टेट बेस्ट यानि कैसे अपने स् सोचेंगे भाई यह टॉपिक क्या है समाझ भी नहीं आ रहा है या फिर बहुत ही सिंपल होगा मतलब लेकिन भाई बहुत ज़्यादा मतलब आगर आप इसके पिछे पर पड़ गये मतलब आगर आपके साथ यह लफड़ाइक पर हो गया ठीक है यह इश्यू आ गया तो आपको खुद पर बिलीव नहीं होगा ठीक है तो चली देखते हैं कैसी यह यूश्यू आता है और मैं आपको बहुत ही सिंपल एक्जांपल से समझाओंगा ताकि आपके जो कॉम्प्लिकेट से कॉम्प्लिकेटर एक्जांपल नहीं सिचुएशन में भी आप इसे सिंपल समझ के निकल सकते हैं वही चीज़ होगा ठीक है तो यहां पर डॉक्मेंटिशन से मैं सब कुछ उठाता हूं डॉक्मेंटिशन पढ़के आपको समझाता हूं ऐसा कुछ मैं आपको किताब रख कर नहीं है जो आपके सामने तो क्लियर कट है तो मैंने आप यह यह भी रखा करके इस सिच्वेशन से बाहर निकल सकते हैं ठीक है तो चलिए देखते हैं काफी मज़दार है लेकिन हो सकता है कि आपको थोड़ा सा भी का निक्यूजन लेगे तो सबसे पहले हम लोग स्टेट करते हैं तो मैं आप एक स्टेट कर रहा हूं स्ट काउंटर काउंटर सेट क काउंटर ठीक है और यहां पर यूज स्टेट दे देते हैं और यहां पर इसको सेव करते हैं और यहां पर इसका वैलू लेने के लिए में आपर करली विर्सेस कंदर काउंटर लिखना पड़ेगा ना काउंटर यह हो गया अब देखते हैं यहां पर जिरो आपको दिख रह लग रहा था अप्लिकेशन दो थोड़ा इंटरस्पिंग बनाने के लिए एक इमोजी यूज़ कर लिए कि चल बैठीग है कुछ मतलब लगना चाहिए कि हां कुछ हो रहा है यासा वाला फील आएगा ठीक है तो यहां जिरू दिख रहा है बहुत बड़ी है बड़ी है बाई काउंटर निए याड ब्रोकली रहते है रहने दाएमोजी और कोई भी समझ जागा ऐड़ ब्रोकली यैनि भाई रोकली प्रोकली एड हो रहा है एस तरह के से क्लिक करने से यहां प्र काउंटर पढ़ना चाही है जिंपल ह और यहां पे हम लोग क्या कर सकते हैं यहां प्लि लेखते हैं, या फिल लिखते हैं Add, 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 add broccoli, भाई, ब्रोकली के spelling क्या होगा ? B-R-O-C-O-L-I, सही है के spelling भाई पता नहीं देख ले ना, ठीक है, हमको तो लग रहा ही होगा वह ब्रोकली बहुत ही हम मिलता है वाई गाउन घर में यह सार tuyพो भॉलता वह भी पत्ता हो वह मिलता है तो पता नहीं का कोई भी है जो क्या कर गराई इस counter इंक्रेस करेगा है लोग है सेट trueוד और कांटर 12 outro q basic logic है इसमें तो कुछ है नहीं कि आपको बहुत ही ज़्यादा कुछ fancy सा दिखा रहे है ना on click में लगा दिए add broccoli को ठीक है अब जैसे इस पे add पे click करेंगा तो counter बढ़ेगा ठीक है add पे यह on click पे यह function कॉल होगा और यह function क्या करेगा state counter को बढ़ा के set कर देगा मतला update करेगा state को update कैसे करती है जो set function मिलता है ना उस पर हम लोग counter प्लस वन कर दे रहे हैं तो जो भी अभी current counter प्लस वन होगा तो यह बढ़ेगा जब बढ़ेगा तो रिरेंडर होगा और हमें updated value मिलेगा simple सा है ठीक है कुछ यहाँ पे special as a hang ठीक है तो भाई लिए प실히 product प्लस टो यह जोता है लिसके डूस के लिए लाए भाई तो अपटन को टीन बर ना every tension करना पड़े ॕरिए इंसान का अधत होता है कि हमेशा आराम, comfortable हो जाता है, ठीक है, तो थोटा है, comfortable होना आते हैं application को, तो एक function होनाते है, function होनाते है, क्या, const add 3, नहीं भाई, 3 के spilling आता है हमको, ठीक है, ब्रोकली का नहीं, पता सही है का नहीं है, ब्रोकली, C-O-L-I, या C-L-I, ब्रोकली, पता नहीं है, भाई, देख लेना, ठी क्या ही है, कि इसी code को लिए है, और तीन बर यहां चापती है, वाई, तीन बर पेस्ट करती है, तीन बर update हो जागा, अपडेट हो जागा, जो भी है, मतलब तीन बर update हो जागा, counter तीन बर जाएगा, simple so logic है, और इस button का भी copy मारती है, और यहां पर, क्या हो गया, इसको जो है इसे copy मारती है, यहां पर लिख दिये है, X3, ऐसा लिखते है न, मतलब कि तीन ब्रोकली अड़ करना, ऐसा है तो उसका meaning निकलता है न, और यहां पर function देती है, add 3 ब्रोकली को असाइन करती है, अब होगा भाई, interesting चीज, ठीक है, यह देख लेती है, यह काम कर रहा है, यह त बढ़ रहा है, चोड़ों चेक करते है, function दो गलत नहीं लिखा, नहीं भाई, function सही है, add ब्रोकली, तो हाइलाइट गो जा रहा है, तो तुम बोल नहीं सकती है, भाई, सुगरो तो तो तुम गलत लिख रहा है, ठीक है, तो माजरा क्या है, यही है issue, जब आप multiple state update करोगे न मैं आपको अच्छा सम्झाओंगा, लिखा, however, after one click, age will be, अब age है, हमारे case में counter होगा, ठीक है, जो भी है, तो तीन बर click करने कबाद यह 45 होना चाहिए था है, यह जैसे तीन बर click के तो भाई, हमारे 3 हो जाना चाहिए था न, 0 है तो click के तो 3 हो जाना चाहिए था, यह तो 1 ह हुआ, तो यहां simply लिखा है, this is because, भाई मेरे हिंदी मीडियम से थोड़ा मेरे एंग्लिस का प्रूनॉंसेशन उल्टा सीथा हो सकता है, मैं मेरे अपको अच्छा सम्झा देंग, ठीक है, तो लिखा है, this is because, calling the set function does not update the age, state variable in the already running code, अब हमारे code में इसका क्या meaning हो सकता है, हमा हमारे context में क्या meaning हो सकता है, मैं अपने context में बता रहूँ कि हमारे code में, आपने जब इस button पे click किया ना, इस button पे जिन थी भाड़े जाना चाहिए था, तो उसमें क्या होगा कि आपको दोखो, हम लोग कैसे सोचते हैं, हम लोग coding करते हैं, हम लोग कैसे समझते हैं, हम लोग सोचते हैं कि इस पर अगर click कियें, यह function run होगा, यानि कि counter एक बढ़ेगा, ठीक है, counter प्लस one होगा, counter कितना है, 0 है ना, starting में, तो मैं comment कर रहा हूँ, 0 प्लस one कितना हो जागा, 1 हो जागा, हाँ ठीक है, और उसके बाद ना, क्या होगा बाई पला है, जुबर तो फिर one हो ग पता है कि जावास्क्रिप्ट जो यह line by line execute करता है, लेकिन यह पर प्रॉब्लम किया ना, react का अपना खुद का भी concept है, वो क्या करता है, जब अब इस तरह से multiple state update कर रहा हो ना, तो यहां पर एक चीज़ तो लिखा हुआ है, वो तो batch update करता है, वो तो बैच अपडेट करता ह age state, state function update नहीं, state को update नहीं करता है, variable already running in the code, कहने का मतलब यह हुआ, यहां पर लिखाना है कि already running code, इसका क्या मतलब बता है, आपने यहां पर जैसे, रे भाई, कहां गया codator, आपने इस बटन में क्लिक किया, यह function run वा, इसने तीन state को करना है, तीनों को call करना, तो यह नहीं क कि यह call हुआ, और फिर value, फिर, मतलब, running code में आपको update नहीं करेगा, मतलब, समझे लो, बात कि running code में update नहीं करने का, मतलब, यह यह भानीं हुआ कि यह update हुआ, और फिर सो component render हुआ, फिर आपकोügenốiTo recap, पिर अपको यह मिलेगा, फिर मिलेगा, फिर ऐसा नहीं हुआ, ठेक है, यही बार में बैच अफडेट करता है यह क्या कर रहा है है घर मैं कमेंट फटा दूँ यााँ से ताक कि आपको क्लिक किया थीज बैच अब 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 में प्लस वण एक हो तो यहां पर देखा यार फिर से अप्डेट हो रहा है अभी काउंटर का वैलू कितना है रिसेंट टाइम फ्रेम में जिरो है वालू हाँ जिरो प्लस वन फिर से भाई चलो कोई बात में जिरो ब्लस वन कितना वन तो इसलिए जब भी हम लोग इसको क्लिक कर रहे हैं तो लिनेर से ना लिनेर के लिनेर तो आपडेट होगा काउंटर कैयोंकि हमने अपडेट कर दिया तो हमें पर अपडेटेट मिलना चाहिए ऐसा नहीं होगा ये कोडव्या आरा है और जित्मा समझा है आ रहा हूं तरह हां थीक है साफ सब लिखा है कि the state function does not update the age state variable already running in the code तो running हो रहा है उसमें यह हो जकता है तो ultimately यह जो है तो है आप पर दिया है कि अगर आप तीन थीन बार कर रहे है तो same होई चीज होगा 41 plus 141 जो भी है मतलब सेम ही चीज जागा ठीक है तो इसको solve गने का simple solution एका simple solution यह कि आपको updater function pass करना है ठीक है ठीक है तो यहाँ पर कैसे करेंगे तो काफी simple है इसको नीचे में फिर से लिख रहा हूं तो state counter लिखना है और इसके अंदर तो आपको एक updater function देना इस तरीके से ठीक है। जय से हम लोग quality function कैसे दते हैं वैसे और यहाँ पर लिखना है counter plus one ठीक है जयसे यहाँ पर देखो यहाँ पर लिखा है यह देखो यहाँ पर updater function यहाँ पर दिया है आप प्रिविएस वाल उब को मिलेगा ठेक है तो देखुँआ प्रिविएस गंटर आपको यहां करना ग्रिविएस काउंटर प्लस वन ठीक है यह सही फॉर्मेट है ठीक है आप मेरे को तीन वर में दो पेस्ट कर दूंगा तो आप यह इसको मैं रिमूब कर दे रहा हूं , या फिर मैं तक यह रनना हो , ठक्क है ? आप कैसे होगा , मैं बताता हूँ, ठक्विफ होगा , इसमें ये क्या है , अब इस तरह हुआ अब इस तरही सब अपडेटर फशन देते हो न तब अब ए आपको क्या करेगा ? को क्वी में डाल देखा तो आप लिखा है एक विया कि कर देखने के लिए एक लाइन में लगा दिया लिए लिए पहले तुम फिर तुम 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 फिर तुम तुम एस तरीके से तो क्या है के रियक में इन सारे अप्डेटर function को क्वी में लगा दिया कीवी क्वी जो भी बोलो ठीक है तो अब क्या होगा ना तो यह जब जब रन होगा तो यह प्रीवीज गांटर लेगा यनि पहले गांटर क्या था तो दीडिशाव में लेकिन कुई में की लगा दिया कीवी में तो यहां पर चेक करेगा प्रिवेस काउंटर का बता दिया तो यहां पर चेक करेगा प्रिवेस काउंटर का बता दिया थीक है तो यह चेक करेगा कि प्रिवेस काउंटर में आ जाता है प्रिवेस काउंटर के तम सा वन था प्रिवेस काउंटर प्लस वन तो यहां प्लस वन प्लस टू ठीक है फिर इसले चेक किया बाई कुई में कीवी में थैले में आप बहा है कि मैं चुभी बोल सकते हूं उसमें है ठीक है अभी एक function बचावा जो मतलो execute होना है erta कांतर मैं कांतर मां कांटर धीक होगाँ फिरास सब्सक्राइब आप देखना यह क्या होगा यह तीन तीन चपड़ेगा चल देखते हैं रेलोड करते है यहां पर क्या करो मैं यहां पर देखता हूं मेरे को भी नहीं पता मैं यहां पर एक्स्प्रिमेंट कर रहा है पर मैं counter plus one करता हूं ठीक है तो भी क्या यह चीज़ उसी तरीके से क्राम करेगा देखते हैं चलिए होगा ना क्यूंक्यूं में तो इस time frame में आगर execute हूआ यह function call हुआ तो counter value क्या होगा भाई वह ही होगा मतलब 0 ही होगा तो 0 plus 1 1 0 plus 1 1 0 plus 1 1 finally 1 तो आपको यहाँ पर क्या कहना हो previous counter देना होगा जब आप previous counter दो गए तब ना वो previous value use करेगा और हरे का calculate करेगा तो हाँ साफ सब लिखा भी हुआ है कि react put your updater function in qv then next then during next render it will call them in same order तो यह receive हुआ और फिर एक बड़ा ठीक पेंडिंग स्टेट रिटर्न करता 43 as the next state फिर ना जो यह return करेगा ना फिर अगले बार ना वही चीज़ अगले बार ना वही चीज़ अगले पेंडिंग स्टेट रिसीब होता था यहां 43 as a pending यानि जो भी हमारा previous counter नहीं था वो चीज़ ठीक है यानि जो यह add करके भेजा ना next में one तो वही चीज़ यहां पे इसमें previous counter यहां पे receive होगा फिर previous counter यानि वन प्लस वन टू ठीक वही चीज़ यहां पे तो सब सब लिखा है तो अब लास्ट में चेक करता है कि दिए रहां नो अधर कोई update कुछ और बचा नहीं हा तो आपको काफी इशू सकता को समझ में नहीं आ कि अपडेट करने हो नहीं रहा है वगड़ा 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 बहुत सारा कुछ ठीक है तो जब आप सेम स्टेट को multiple update कर रहा है ना कहीं पर भी या फिर सेम स्टेट अलग में कि अपडेट हो रहा है बान के चल दो तीन function कॉल हो जा रहा है तो उसको थोड़ा बहुत आके पीछे कर देता है तो आप इस तरीक से बेटर convention है कि आप safe side अगर आप चलना चाते है तो आप इस तरीक से अपडेटर function डालो कोई नुकसान नहीं है तो यह आप यह इसमें कितना ही अंतर भाई आपको एक कॉलेग functioning तो लगाना है तो आप safe side में चलोगे ठीक है तो यह आप कर सकते हो लेकिन ऐसा mandatory नहीं आपको ऐसा करना ही पड़ेगा अगर इस तरह का situation है तभी करना वरना कोई ऐसे दिक्कत नहीं है ठीक है तो आसा करता हमको यहां तक सम description box पर ठीक है तो फिर मिलते हम लोग अगले वीडियो में